हमारे दिमाग में चार चीज़ें चलती हैं। ऑब्ज़र्व क्या करते हैं कि टाइम के साथ आपका कुछ ये भी हिल जाएगा, नहीं होने वाला। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ राज खोलेंगे आ, कि Psychiatrist के मन में क्या चलता है जब वो पेशेंट को देखता है। क्योंकि दिक्कत क्या है कि बहुत सारे लोग Psychiatrist को दिखाना ही नहीं चाहते। अगर उनको परेशानी भी है, उन्होंने गूगल भी कर लिया, वीडियो भी देख लिया, समझ भी आ गया, ट्रस्ट भी हो गया, बट फिर भी वो दिखाना नहीं चाहते, क्योंकि उनको लगता है कि पता नहीं क्या पूछेगा वो, क्या जवाब देंगे हम, मुझे समझ भी आएगा मैं क्या बोलूँ, और उससे भी बड़ी प्रॉब्लम, क्या मैं पागल हूँ जो मुझे Psychiatrist को दिखाने की ज़रूरत है, मेरा दिमाग ख़राब हो गया। तो कई बार तो ये होता है कि घर वाले समझ जाते हैं बट मरीज़ नहीं समझ पाता कि उसको ज़रूरत है। तो मैं राज आज खोल देता हूँ हमेशा के लिए। होता क्या है दोस्तों, जब भी कोई मरीज़ आता है तो वो बोलता है नमस्कार, तो हम भी बोलते हैं नमस्कार, हम बोलते हैं बैठिए। अगर किसी को पानी पिलाना है तो पानी भी पिला देते हैं। हमारे क्लिनिक में तो हम कॉफ़ी भी पिला देते हैं फ्री में, सर्दियों के दिनों में, गर्मियों में भी पी सकते हैं जिनका पीने का मन है। तो पहले तो ये होता है, उसके बाद ये पूछा जाता है कि आपका नाम क्या है, आपकी उम्र कितनी है। उसके बाद क्या होता है, राज की बात बताओ। तो राज ये है दोस्तों, हमारे दिमाग में चार चीज़ें चलती हैं। सबसे पहले एज ए Psychiatrist हम जानना चाहेंगे कि पेशेंट के दिमाग में आजकल सोच कैसी आती है, कि उस थिंकिंग कैसी है, अगर इंग्लिश में बोला जाए। नेगेटिव विचार तो नहीं आते, तो कहीं डिप्रेशन की तरफ तो नहीं जा रहा, घबराहट या बेचैनी वाली थॉट्स तो नहीं आती, डर या शक तो नहीं होता, किसी तरह की कोई टेंशन तो नहीं रहती। तो सोच के बारे में जानेंगे, तो थॉट जिसको बोलते हैं। उसके बाद हम जानना चाहेंगे कि आपके मन में क्या है। मन में मतलब उदासी तो नहीं है, डर तो नहीं है, शक तो नहीं है, घबराहट तो नहीं है। तो वो जानना चाहेंगे कि आपका मन कैसा रहता है। तो आपकी सोच कैसी रहती है और आपका मन कैसा रहता है। उसके बाद हम जानना चाहेंगे कि आप महसूस कैसा करते हैं। जैसे कई बार क्या होता है कि उदासी है तो सब कुछ डल डल लगता है, मेनिया है तो बड़ी खुशी रंगीनी महसूस होती है, स्किज़ोफ्रेनिया में कई बार हेलुसिनेशंस होती हैं, कानों में आवाज़ें आती हैं, तो ये सब चीज़ें हम जानना चाहेंगे। उसके बाद हम जानना चाहेंगे चौथी चीज़, वो है बिहेवियर, जो हम घर वालों से पूछना चाहेंगे कि क्या आपने इनके व्यवहार में कोई बदलाव तो नहीं महसूस किया पिछले कुछ समय से, क्या ये अकेले रहते हैं, ज़्यादा बातें करते हैं, कुछ ऐसी बातें बोल जाते हैं जो नहीं बोलनी चाहिए, कुछ स्वभाव में बहुत ज़्यादा गुस्सा तो नहीं आ गया, तोड़ फोड़ तो नहीं कर दी, कोई खर्चा तो नहीं कर दिया, कोई लड़ाइयाँ तो नहीं कर रहे आजकल ज़्यादा।
या जैसे कई बार क्या होता है, गैम्बलिंग हो रही है या गेमिंग प्रॉब्लम्स हैं, बच्चे गेम्स तो नहीं बहुत ज़्यादा खेल रहे, उसकी पढ़ाई में कमी आ गई है, वो बाकी दोस्तों से बात नहीं कर रहा। तो दोस्तों राज की बात तो ये चार ही हैं और यही आपसे पूछा जाता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा। यही पूछा जाएगा क्या आप क्या सोचते हैं, आपका मन कैसा रहता है, आप कैसा महसूस करते हैं, और अगर फैमिली नहीं है तो आप खुद भी बता सकते हैं कि आपके स्वभाव में कोई बदलाव तो नहीं आया। उसके अलावा अब नेक्स्ट सवाल आएगा, ये तो पूछ लिया, ऑब्जर्व क्या करते हैं? ऑब्जर्व तो दोस्तों सब कुछ ही करते हैं कि जब आप रूम में आए तो आप ठीक से बैठे कि नहीं बैठे, आपने अपनी कोम कर रही है की है कि नहीं, इसलिए नहीं कि स्मार्ट है या नहीं, इसलिए है कि कोई उदास है तो उसने अपना ध्यान रखा है ठीक से कि नहीं, कपड़े कैसे पहने हैं। और बल्कि आमतौर पे आप देखेंगे, जैसे मेरे चैम्बर में भी ऐसा है कि पेशेंट की कुर्सी सामने होती है, ऐसे कोई बैरियर ना हो, टेबल तो है, फैमिली मेम्बर इधर बैठे, बट जो मरीज़ है वो सामने बैठे, ताकि कई बार क्या होता है घबराहट की वजह से हाथों को रोक लेते हैं लेकिन टांगें हिलने लगती हैं। अब कैमरे में तो नहीं दिख रही होंगी मेरी टांगें भी, तो हम वो उन टांगों को भी देख पाएँ, ताकि अगर पेशेंट किसी भी तरह से घबराहट, जैसे घबराहट है तो वो कुछ सोच रहा होता है, ऐसे परेशान होता है, उदास है तो ढीला सा होता है, गर्दन झुकी होगी, कंधे झुके होंगे, जैसे कार्टून्स में आपने देखा होगा जब लोग चलते हैं तो ऐसे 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 चलते हैं जब कोई नेगेटिव चीज़ हो जाती है। अगर कोई स्किज़ोफ्रेनिया वाला है तो वो चौंका तो नहीं हुआ, वो इधर उधर तो नहीं चेक कर रहा, कोई खुद से बात तो नहीं कर रहा। मेनिया वाला है तो उसने आते आपको गले तो नहीं लगा लिया, ऐसा कई बार हुआ है। क्योंकि पेशेंट को साइकोसिस भी हो सकता है जिसमें गंभीर परेशानियाँ आएंगी, स्किज़ोफ्रेनिया, सिवियर डिप्रेशन, मेनिया, और छोटी मोटी चीज़ें भी हो सकती हैं, एंग्जाइटी, घबराहट। छोटी मोटी कहने का मतलब मेरा ये नहीं है कि वो उसकी वजह से दिक्कत नहीं आती, मेरा कहने का मतलब है कम लक्षण हो सकते हैं, जैसे फोबिया है, किसी चीज़ का डर है, बेचैनी, घबराहट है, हाँ, सिनेमा सिनेमा हॉल में अकेले नहीं जा पाते, मेट्रो में अकेले नहीं जा पाते, लोगों से बात करने में हिचकिचाहट होती है, जैसे सोशल फोबिया है, ओसीडी है, बार बार हाथ धोते हैं, भगवान को लेके गलत विचार आते हैं या सेक्स के विचार आते हैं जिन जो नहीं चाहते कि ऐसे विचार आएँ, इस तरह की परेशानियाँ होती हैं। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और कई सारे लोगों को ये डर लगता है कि हम Psychiatrist के क्लिनिक में जाएंगे ना तो वहाँ पे वायलेंस होगी, कोई किसी को बांध के रखा होगा। मेरे क्लिनिक में ऐसा कुछ नहीं है, और बाकी लोगों के क्लिनिक में भी जाएंगे तो आपको ऐसा कुछ नहीं मिलेगा कि वो दो बाउंसर खड़े हैं और वो डंडा लेके खड़े हैं या बंदूक लेके खड़े हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। आराम से लोग आते हैं, आराम से बैठते हैं, और क्योंकि फैमिली भी साथ में आती है, और 90% लोगों को तो कॉमन प्रॉब्लम्स होती हैं, उदासी की, घबराहट की, जो लेवल में कम होती हैं, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ पे वो ज़रूर फ़र्क डालती हैं, बट अगर वो इलाज कराएंगे तो वो सारी चीज़ें संभव हैं। बल्कि मैं आपको एक बात बताऊं तो हमें तो आदत ही नहीं होती एज ए Psychiatrist, हम तो हमेशा हेल्दी लोगों को देखते हैं। हम ऐसे बीमार लोग हैं या बहुत बुखार है, इस तरह के मरीज़ तो हमारे क्लिनिक पे आते ही नहीं हैं। लोग एकदम फ्रेश होते हैं, बैठे होते हैं, और अक्सर लोग बोलते भी हैं कि तो हमें तो लगता ही नहीं है इसको कोई परेशानी है। अब ऐसा ना दोस्तों, हड्डी टूटी होगी तो प्लास्टर चढ़ा होगा, सबको नज़र आएगा। अब किसी का दिल टूटा हुआ है, किसी के मन में घबराहट हो रही है, किसी को डर हो रहा है, शक हो रहा है, तो वो तो जब बिहेवियर में चेंज आएगा या वो बताएगा तभी पता लगेगा, नहीं तो पता नहीं लगेगा। तो मैंने राज सारे खोल दिए, ये भी बता दिया कि क्या पूछेंगे और ये भी बता दिया कि क्या देखते हैं हम मरीज़ में। अब मैं एक और चीज़ बताता हूँ आपको जो अक्सर लोग मेरे से पूछते हैं। वो ये पूछते हैं कि डॉक्टर साहब आप सारा दिन मरीज़ देखते हैं, आपको शाम तक कुछ हो तो नहीं जाता, या ऐसा तो नहीं है कि आने वाले समय में जब आप इतने साल हो गए, अब बारह पंद्रह साल तो हो ही गए, पीजी का मिला लूँ तो पंद्रह साल से ऊपर हो गए Psychiatry में, कि टाइम के साथ आपका कुछ ये भी हिल जाएगा। और क्योंकि मैंने बारह साल पढ़ाया भी है बच्चों को जो मेडिकल की पढ़ाई के बाद M.D की तैयारी करते हैं, तो कई बार बच्चे जब सिलेक्ट हो जाते हैं तो वो Psychiatry एज ए ब्रांच लेना चाहते हैं, तो वो पूछना चाहते हैं, अब तो मैंने घर पढ़ाना छोड़ दिया है पिछले साल से, तो वो पूछना चाहते हैं कि सर कौन सी ब्रांच लें, और जब अगर वो Psychiatrist लें Psychiatrist बनना चाहते हैं तो मेरे से पूछेंगे। तो सबसे बड़े आप बैरियर होते हैं उनके दोस्त कि तेरा दिमाग ख़राब हो गया, कौन सी ब्रांच ले रहा है। और फिर उनके घर वाले, हे भगवान हम क्या बोलेंगे। बल्कि मेरे ही घर में मेरे पिताजी बोलते थे कि तू बच्चों का डॉक्टर क्यों नहीं बन जाता। मैंने कहा क्यों? कहते बोलने में अच्छा तो लगता है बच्चों का डॉक्टर है, क्या बोलेंगे हम पागलों का डॉक्टर है। तो मैंने तो खैर उनकी बात नहीं मानी, क्योंकि मुझे बहुत पैशन था Psychiatry का और मुझे बहुत पैशन भी है इन वीडियोस बनाने का। तो दोस्तों मैंने सारे राज खोल दिए। अच्छा हाँ, ये नहीं बताया मैंने कि मैं पागल होऊंगा कि नहीं होऊंगा। नहीं होऊंगा। उसका रीज़न ये है, मान लो आपने दिन में बीस या तीस लोग देखे, तो उसमें से seventy five to eighty percent लोग तो वो आएंगे ना जो दोबारा आए हैं, वो तो आपको thanks कहेंगे, वो बोलेंगे कि हमारी ज़िंदगी बदल गई। तो वो परसेंटेज तो बहुत कम है जो न्यू पेशेंट वाली है, जो आपको नेगेटिविटी दे रही है। उससे ज़्यादा लोग तो आपको दुआएं दे रहे हैं। इससे बढ़िया और क्या हो सकता है डॉक्टर के लिए कि पेशेंट दुआएं दे। तो दोस्तों अगर अब भी आपके मन में कोई दुविधा रह गई है कि Psychiatrist आपसे क्या पूछ सकता है, या आपके मन में कोई डाउट है, तो आप कमेंट बिलो कर सकते हैं, and I try to make video on that particular thing also, ताकि आपके सारे मन के बैरियर्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएं, और जो इस जिस इलाज के आप हकदार हैं, जिस पे रिसर्च ऑलरेडी हो चुकी है और जो आपको मदद मिल सकती है, वो मदद आपको ज़रूर मिले। धन्यवाद।